हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आज आप सबको एक इंट्रेस्टिंग चीज बताने जा रही हूँ मैं, जानते हैं क्या? मेरे केबल एक ही प्रश्न पूछने से आपको दो उत्तर मिलेंगे, चलिए जानते हैं कैसे? एक ही प्रश्न अगर मैं एक समान्य स्टूडेंट से पूछू और वही प्रश्न अगर कॉमार्स स्टूडेंट से पूछू तो उत्तर अलग-अलग मिलेंगे? आईए, चलते हैं इस एक्टिविटी के स्टार्ट करते हैं. तो प्रश्न यह है कि, what is the full form of LPG? तो सोना बिटिया, चलो, बताओ तो, क्या है इसका उत्तर? यह खुई तो बच्चु जयाता प्रश्न है. हाँ, हाँ, पता है, लेकिन बताओ तो. हाँ, हाँ, LPG मतलब तो वही गयास सिलेंडर ना? हाँ, तो full form बताओ बिटिया. हाँ, वह तो liquid petroleum gas है. गुड़ गुड़ बिटिया, चलो, अब यही प्रश्न तुम्हारी बहन मौना से पुछते हैं, जो कि एक commerce student है. सोना बिटिया, तो सही बताओ है. बट हम लोग तो LPG का full form liberalization, privatization, globalization पड़े हैं. Very good बिटिया, लेकिन यह होता क्या है, तुमको पता है क्या? हाँ, हाँ, पता है मुझे, इसे का मैं पढ़ाती है मुझे, मुझे सम अच्छे से याद है. हाँ, रुखो बताती हूँ. L for liberalization, इसका मतलब होता है कि एक कोई new industry को start करने के लिए जो भी procedure होते हैं, उस procedure को liberalize कर देना, या बहुत easy कर देना. P for privatization का मतलब होता है, slowly slowly अगर कोई government की company या कोई public company, private individual को अपनी company sell कर देती है, तो उसको privatization बोलते हैं. और जी से globalization का मतलब होता है, एक country में जो भी समान बनता है, जो industry बनाती है, उसको export करके बाहर की countries भाले भी उसको use कर सके. तो हम यह कह सते हैं कि globalization का मतलब समान बना करके दूसरे country के लोगों तक पहुचाना, उनको sell करना, वही तो globalization होगा. Very good, very good, बिटिया. I am very happy. चलो, इसी बात पर LPG का year पताओ, अगर पता हो तो, हाँ, इसको तो शायद 1991 New Economic Policy भी कहते हैं क्या? हाँ, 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 very, very good, बिटिया, बहुत कुछ हो गया, आमको.